Hello dear student, welcome to my YouTube channel PKP. आज की क्लास में हम ईवीएस और कंटेंट की स्टडी करेंगे जो कि आपकी प्रीवियस ईयर फरवरी 2014 में आ चुका है। ठीक है, तो ये आपके 15 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कि फरवरी में आ चुके हैं, 2014 का प्रीवियस पेपर है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है आपका, देखो इसमें क्या हुआ है कि पूछ रहा है कि कौन सा कथन सत्य है, यानी कि which statement is true, और आपको चार ऑप्शन क्या दिए हैं, चार पॉइंट दिए हैं, चार स्टेटमेंट दिए हैं, और उसके बाद आपको क्या किया इन्होंने, चार ऑप्शन दिया है। ठीक है, उसके अकॉर्डिंग आपको पहले क्या करना है, पढ़ना है स्टेटमेंट, then बताना है कि कौन कौन से ऑप्शन आपके सही हो सकते हैं। हाथी गंदे पानी में खेलना पसंद करते हैं क्योंकि इनके शरीर को ठंडक मिलती है, बिल्कुल सही। अधिकांश हाथी दिन में लगभग 10 घंटे आराम करना और सोना पसंद करते हैं। ठीक है, तो हमेशा ये बात याद रखना कि हाथी सिर्फ 2 से 4 घंटे ही सोना पसंद करता है, तो ये तो गलत हो गया। 3 महीने के हाथी के बच्चे का वजन लगभग 200 केजी होता है, बिल्कुल सही। अधिकांश बड़े हाथी एक दिन में लगभग 100 केजी पत्तियां झाड़ियां खा लेते हैं, बिल्कुल सही। तो आपका जो ऑप्शन नंबर करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ किस ऑप्शन में है, तो आप देखो थर्ड ऑप्शन में, इसका मतलब फर्स्ट का ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, थर्ड करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नंदू हाथी ये चैप्टर है जो कि मैंने आपको कंटेंट वाली वीडियोज में करा रखा है, वहाँ से आप इसको अच्छे से देख सकते हो। नेक्स्ट है मधुबनी, ये भी आपका कंटेंट में हो चुका है। ठीक है, क्या है ये, बिहार जिले का एक विलेज है जिसका नाम क्या है, बिहार का एक जिला है जिसका नाम है मधुबनी। वहाँ पर क्या होते हैं, बहुत सारी पेंटिंग्स बनाई जाती हैं। तो देखते हैं क्या क्या पॉइंट दिया है। इन चित्रों को बनाने में नील, हल्दी, फूल, पेड़ों के रंग इस्तेमाल, बिल्कुल सही। जानवर बनाए जाते हैं, पेड़, फूल, पंछी, मछलियाँ, ये सब बनाए जाते हैं, बिल्कुल सही। यह लोक चित्रकला बहुत पुरानी है और इसका नाम मधुबनी नामक स्थान के नाम नामक स्थान पर पड़ा, बिल्कुल सही। मधुबनी राजस्थान का अति प्रसिद्ध जिला है, बिल्कुल गलत, क्योंकि मैंने क्या बोला, राजस्थान का नहीं, मधुबनी कहाँ का प्रसिद्ध जिला है, बिहार का ये फेमस डिस्ट्रिक्ट है। ठीक है, तो याद रखना इसका ऑप्शन नंबर थर्ड गलत है, यानी कि first, second, third, A B C जिस ऑप्शन में, कौन से ऑप्शन में है, फोर्थ नंबर ऑप्शन में है, तो इसका मतलब आपका आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 63, कोई पक्षी पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है या पक्षी हो सकता है। ठीक है, तो जो ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है वह पक्षी कौन होता है, तो आपका आंसर क्या होगा, कौवा होता है, जो कि पेड़ की ऊंची डाल पर घोंसला बनाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखो आप क्वेश्चन नंबर 64 है, पोचमपल्ली एक गाँव है, यहाँ यह गांव एक विशेष प्रकार के कपड़े की बुनाई के लिए प्रसिद्ध है और इसे भी पोचमपल्ली ही कहते हैं। पोचमपल्ली यह गांव निम्नलिखित में से है, किसका है, कहाँ पर है ये गांव, तो पोचमपल्ली गांव कहाँ पर है, आंध्र प्रदेश में है। ठीक है, कहाँ पर है, आंध्र प्रदेश में है, तो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, रेगिस्तानी योग बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है ये, क्योंकि इससे बार बार क्वेश्चन आपका आता रहता है, हर साल मैक्सिमम ये क्वेश्चन आता ही आता है, तो आपको इसके बारे में बहुत अच्छे से पढ़ के जाना है, ठीक है। क्लास फिफ्थ की N C E R T E V S की है और मैंने वीडियोज में करा रखा है ये। ऑप्शन स्टेटमेंट क्या है इनके बारे में, रेगिस्तानी ओक कहाँ पाया जाता है? ऑस्ट्रेलिया में, बिल्कुल सही। यह एक विशेष प्रकार का पेड़ है जिसकी जड़ें टहनियों सी लटकी रहती हैं, ठीक है। तो आप क्या देखोगे, ये आपको ऑप्शन बिल्कुल गलत है, ठीक है। इस पेड़ की जड़ें जमीन में उस गहराई तक पहुंचती हैं जहां पर पानी, जब तक कि पानी तक ना पहुंच सकें, बिल्कुल सही, क्योंकि लोग क्या करते हैं, इनके तने जो होते हैं उसमें पाइप डालकर पतली सी पानी निकालते हैं। इस पेड़ के तने में पानी जमा होता रहता है और स्थानीय लोग पतले पाइप का उपयोग करके इस पानी को पीते हैं, बिल्कुल सही, ठीक है। तो आपको याद रखना है। अब देखो option A C D, B तो बिल्कुल गलत है क्योंकि इसकी जड़ें अंदर जाती हैं और इन्होंने बोला टहनियों सी लटकी रहती हैं, तो बिल्कुल नहीं, ठीक है। तो ए सी डी कौन से ऑप्शन में आप देखोगे, ऑप्शन नंबर टू, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। अबू धाबी जहाँ से पेट्रोल निकाला जाता है और जहाँ का करेंसी की बात की जाएगी तो यहाँ की करेंसी क्या है, दिरहम है। देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें हैं। यह रेगिस्तानी इलाके में है, बिल्कुल सही है, ठीक है। उसके बाद अबू धाबी में पानी पेट्रोल से महंगा है, बिल्कुल सही, क्योंकि वहाँ पर पेट्रोल पानी से सस्ता पाया जाता है, तो इसको स्टेटमेंट को इन्होंने घुमा दिया है कि पानी पेट्रोल से महंगा है, बिल्कुल सही। यहाँ की स्थानीय भाषा अरबी है, बिल्कुल सही। अबू धाबी की मुद्रा को दिनार कहते हैं, बिल्कुल गलत, क्योंकि यहाँ की जो मुद्रा होती है, करेंसी होती है, उसे दिरहम कहते हैं। क्या कहते हैं? दिरहम कहते हैं। दैट मीन्स आपका जो ऑप्शन ए बी सी को बियर करेगा, जिसमें ए बी सी होगा वही आपका करेक्ट आंसर होगा। तो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, फोर्थ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कुछ जानवर रात में जागते हैं और ये जानवर हर चीज़ को जिन रंगों में देखते हैं, देखो ये भी मैंने डिस्कस किया है कि जो एनिमल्स रात में जागते हैं, ठीक है, वो हमेशा किसी भी चीज़ को ब्लैक एंड वाइट ही देखेंगे, यानी कि काला और सफ़ेद ही देखेंगे। सिक्सटी सेवन का ऑप्शन नंबर आपका थर्ड करेक्ट आंसर होगा। नीचे चित्र एक से एक में चौबीस घंटे की घड़ी दिखाई गई है, ठीक है, चौबीस घंटे की घड़ी है और दो और तीन में जानवर एक्स और वाई के सोने का समय दिखाया गया है। यक्स तथा वाई के सोने के समय के बारे में सही कथन चुनिए। अब देख लो, पहले स्टडी करो इसके बारे में कि इसको कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है। तो आप काउंट करो one two three four five six और सिक्स टू जा ट्वेल्व, यानी कि इस वॉच को किस कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है, ट्वेल्व पार्ट में डिवाइड किया गया है। अब आपको पता है कि ये पूरा कितना घूमता है, ठीक है। तो जब ये ट्वेल्व पार्ट में है और टोटल कितने घंटे हैं, चौबीस घंटे, तो ट्वेल्व पार्ट किसके बराबर हो गया, चौबीस आवर के बराबर हो गया। तो एक पार्ट किसके बराबर हो गया, चौबीस को आप बारह से भाग दे दो, बारह दूनी चौबीस, तो दो घंटे के बराबर हो गया। यानी कि जो एक ब्लॉक है, ये जो एक ब्लॉक है ये दो घंटे के बराबर है। तो अब आप देखो जानवर एक्स में देखो तो कितने ब्लॉक ले रहा है, ये दो ब्लॉक ले रहा है, तो इसका मतलब दो दूनी चार घंटे।
और इसमें आप देखो तो कितने ब्लॉक ले रहा है, टोटल बारह ब्लॉक हैं, बारह में से तीन माइनस कर दो तो कितने ब्लॉक ले रहा है, नौ ब्लॉक ले रहा है। और एक ब्लॉक का मतलब दो घंटे, तो नौ ब्लॉक का मतलब अट्ठारह घंटे। तो चार और अट्ठारह जिसमें ऑप्शन है आपका वो क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। बीस घंटे अट्ठारह, अट्ठारह चार, चार और अट्ठारह, तो आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके डियर, नेक्स्ट आता है क्वेश्चन आपका मृत सागर के बारे में पूछा जा रहा है, ठीक है। तो मृत सागर के बारे में जब भी क्वेश्चन आए तो आपको समझना है कि यहाँ का पानी कैसा होता है, बहुत ही ज़्यादा नमकीन होता है। तो देखते हैं क्या क्या ऑप्शन है। ऐसा सागर जिसका पानी जहरीला है, बिल्कुल गलत। ऐसा सागर जो सभी महासागरों और सागरों से ज़्यादा नमकीन है, बिल्कुल करेक्ट। ऐसा सागर जिसमें ज्वार भाटे बहुत तीव्र गति से आते हैं, बिल्कुल गलत। ऐसा सागर जिसमें जहाज़ चलाना खतरनाक है, बिल्कुल गलत, ठीक है, क्योंकि जहाज़ तो आसानी से तैर सकता है क्योंकि ये खारा पानी है, तो लेकिन इसने क्या बोल दिया, खतरनाक है, तो ये भी ऑप्शन क्या हो गया, गलत हो गया। इसका मतलब कौन सा ऑप्शन इसमें सही है, ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर दिया है, ठीक है। अब बात आती है आपके क्वेश्चन नंबर, नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर एट्टी फाइव है, ठीक है। यहाँ पर देखो कुछ पॉइंट दिए हैं, कुछ थ्योरी दी हुई है और इसके अकॉर्डिंग आपको आंसर्स करना है। तो ये चैप्टर भी मैंने करा रखा है, इसमें असम, केरला, गोवा, हर जगह की बात की गई है कि कहाँ पर कौन सी चीज़ें क्या लोग खाना पसंद करते हैं, ठीक है। लेकिन जब भी आपको ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं क्योंकि एग्जाम में इतना टाइम नहीं होगा। लिंग हूँ फेन दिख गया आपको ना, तो लिंग हूँ फेन जब भी दिख जाएगा ये हांगकांग, इसका आंसर आप हंड्रेड परसेंट आँख बंद करके कर देना, ठीक है। तो पूरा मत पढ़ना, अगर आप पढ़ना है तो पढ़ भी सकते हो, बाकी जैसे ही आपको लिंग हुफेन दिख जाए आप उसको टिक कर सकते हो, ठीक है। तो एक लड़की है और वो सांप खाना पसंद करते हैं और उनकी सांप खाने की इच्छा हुई तो वो पास के होटल में जाकर लिंग हुफेन खाते हैं। अब वह छात्र कहाँ का हो सकता है, तो कहाँ का हो सकता है, हांगकांग का हो सकता है, ठीक है। ब्रेल लिपि, अब फर्स्ट जो इसका कल भी मैंने पीडीएफ दिया है आपको, जो वीडियो एक्सप्लेन किया है उसमें भी ब्रेल लिपि आपका आया था दो हज़ार चौदह सितंबर के पेपर में और दो हज़ार चौदह सॉरी फरवरी के पेपर में भी आपको ब्रेल लिपि देखने को मिल रही है। हाथी से भी चैप्टर आया। तो आप देखोगे कि ये सारे कंटेंट ना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अगर तेरह वीडियोस जो कंटेंट के मैंने बनाए हैं हंड्रेड परसेंट आप उसको देख लो और बारह पंद्रह नंबर आप अपने श्योर कर लो, ठीक है। अब बात आती है ब्रेल लिपि के बारे में, कुछ पॉइंट दिए हैं। ब्रेल को मोटे कागज़ पर बिंदु उभरे बिंदु बनाकर लिखा जाता है, ठीक है, बिल्कुल सही बात है। ये आठ बिंदुओं पर आधारित है, बिल्कुल गलत बात, क्योंकि कितने पर आधारित है ये, छः बिंदुओं पर। और जो दो हज़ार चौदह में आया हुआ क्वेश्चन है सितंबर का, उसमें यही पूछा है कि ब्रेल लिपि कितने बिंदुओं पर आधारित है, तो आपका आंसर क्या होगा, छः बिंदुओं पर आधारित है, ठीक है। तो ये तो आपका गलत सही हो गया, ये आपका गलत हो गया। बिंदुओं की पंक्तियां किसी नुकीले औजार से बनाई जाती हैं, ये भी आपका करेक्ट है। ये उभरे बिंदुओं पर हाथ फेर कर पढ़ा जाता है, बिल्कुल करेक्ट है। तो फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ जिस ऑप्शन में उसे टिक कर दो, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं एट्टी सेवन। अब यहाँ पर बात हुई है कुछ जानवरों के बारे में, जैसे जरायुज हो गए, अंडायुज हो गए, जो बच्चे देते हैं, जो अंडे देते हैं, उनके बारे में कुछ पॉइंट दिए हुए हैं, देखते हैं क्या इसमें कथन है।
है आपका क्या, जिन जानवरों के बाहरी कान व शरीर पर बाल होते हैं वे बच्चे देते हैं, बिल्कुल सही, क्योंकि अब यहाँ पर देखो जैसे बिल्ली हो गया, कुत्ता हो गया, इनके कान क्या हैं, बाहर हैं, इनके शरीर पर बाल भी होते हैं, ये क्या देते हैं, बच्चे देते हैं। जिन जानवरों के बाहरी कान व शरीर पर बाल नहीं होते वह अंडे देते हैं, ये भी बिल्कुल सही, ठीक है। जैसे अब यहाँ पर बात की जाती है लिजार्ड की, ठीक है, छिपकली की, तो उसके कान नहीं दिखाई देते, बाल भी नहीं होते हैं, तो वो कैसा होता है, वो अंडे देता है। जिन जानवरों के बाहरी कान व शरीर पर बाल नहीं होते वो बच्चे देते हैं, तो गलत हो गया। जिनके बाहर कान होंगे वो बच्चे देते हैं, और इन्होंने बोला है कि बाल नहीं है वो बच्चे देते हैं, ठीक है। और जिनके बाहरी कान व शरीर पर बाल होते हैं वह अंडे देते हैं, तो ये भी बिल्कुल इनकरेक्ट हो गया। तो आपका ऑप्शन नंबर ए भी जिसमें होगा वही करेक्ट हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। अब बात आती है मधुमक्खी पालन। ये अनीता की मधुमक्खियाँ और 2014 सितंबर में भी आया है और देखो फरवरी में भी आया। तो देखो क्या ऑप्शन दिया इन्होंने, मधुमक्खी पालन शुरू करने का सबसे अच्छा समय जनवरी से मार्च तक का है। तो यही तो क्वेश्चन आया था आपका सितंबर 2014 में, उन्होंने पूछा था कौन सा सही समय है, तो क्या होता है, अक्टूबर से दिसंबर होता है, अक्टूबर से दिसंबर होता है। और इन्होंने क्या बोल दिया, जनवरी से मार्च, तो इसका मतलब ये ऑप्शन तो गलत ही हो गया। लीची के फूल मधुमक्खियों को बहुत लुभाते हैं, बिल्कुल सही। और लीची के फूल सबसे ज़्यादा कहाँ पर होते हैं, बिहार में। मधुमक्खी पालने और उनके द्वारा उत्पादित शहद का भंडारण करने के लिए बक्सों की आवश्यकता होती है, बिल्कुल सही, ठीक है, क्योंकि अनीता क्या करती हैं, बीस बक्से लेकर आती हैं। मधुमक्खियों के लिए मीठा घोल, बिल्कुल सही। चीनी वगैरह खरीदना पड़ता है, कुछ दवाइयाँ खरीदनी पड़ती हैं साफ़ करने के लिए। तो आप क्या देखोगे, सेकंड, थर्ड और फोर्थ जिस ऑप्शन में होगा वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो अकॉर्डिंग टू गिवन ऑप्शन आपका option number third correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 89, किसी छात्रा ने अपनी अहमदाबाद से नागरकोइल, ये ओमना की सफ़र जो है ना उस चैप्टर से है, ओमना का सफ़र, ठीक है। तो उसमें क्या है कि जो ट्रेन है, जो ओमना है वो अहमदाबाद से केरल अपनी नानी के घर जा रही हैं, तो उसमें ये दिया हुआ है नागरकोइल एक्सप्रेस है, ठीक है, जिसका गाड़ी नंबर है सिक्स थ्री थ्री फाइव होता है। ये भी मैंने आपको बोला है कि याद रखना है, ठीक है। और इसमें क्या होता है कि बीच बीच में आपको क्या करते हैं, ज़रूरी नहीं कि यही दो स्टेशन, वो बीच के कोई भी स्टेशन लेकर दे सकते हैं और डिस्टेंस, टाइम कुछ भी पूछ सकते हैं, स्पीड, ठीक है। अब इसमें क्या दिया इन्होंने, स्टेशन का नाम, पहुंचने का समय, छोड़ने का समय और दूरी दी हुई है। उपरोक्त जानकारी के आधार पर नीचे दिए गए निष्कर्ष निकालें, ठीक है। अब निष्कर्ष निकालना है, देखो क्या-क्या इसके ऑप्शन आपके हो सकते हैं। अहमदाबाद से नागरकोइल की दूरी 2348 किलोमीटर है, ठीक है। देखो क्या है क्या, अब अहमदाबाद से नागरकोइल, ये है अहमदाबाद, ये है नागरकोइल। अब दोनों ही डिस्टेंस को क्या करना है, आपको जोड़ना है। ये कितना है दो हज़ार उनचास है ना, और ये कितना है आठ सौ एक, आठ सौ एक ही है कि कितना है ये, आई थिंक ये दो हज़ार छः सौ उनचास है और ये तीन सौ एक है, ठीक है। तो जब भी डिस्टेंस निकालने को बोलता है क्या करना आपको, माइनस करना, माइनस करके देखो नौ में से एक गया आठ, चार में से छः तो जाएगा नहीं, ठीक है। तो ये शायद तीन सौ एक ही है, तीन सौ एक ही होगा ये आपका, ठीक है। ओके, एक मिनट मैं बताती हूँ। ये आपका तीन सौ एक दिया हुआ है और ये आपका दिया हुआ है दो हज़ार छः सौ उनचास, ठीक है। अब क्या करना है, डिफरेंस निकाल लो। तो दो हज़ार छः सौ उनचास और तीन सौ एक को माइनस कर दो। जब आप माइनस करोगे तो नौ में से एक गया आठ, चार में से जीरो गया चार और छः में से तीन गया तीन, तो डिस्टेंस आ गया दो हज़ार तीन सौ अड़तालीस किलोमीटर। इसका मतलब आपका ए ऑप्शन सही है। अब कह रहा है इस दूरी को रेलगाड़ी चालीस घंटे पचपन मिनट में तय करती है, यानी कि अब यहाँ पर किसकी बात दे दी इन्होंने, समय की बात दे दी। अब समय देखो स्टार्ट कितना हुआ, ग्यारह तीस पर, है ना, ग्यारह तीस पर, और कितने आ, कितने बजे वो पहुँच रही है, चार पैंतालीस पर प्रातः। लेकिन समय देखो तो यहाँ पर दस तारीख था, यहाँ पर बारह तारीख, यानी कि दस से ग्यारह है ना, और ग्यारह से बारह। तो सुबह साढ़े ग्यारह की बात हो रही है। सुबह साढ़े ग्यारह का मतलब क्या हो गया कि रात, सॉरी, सुबह साढ़े ग्यारह का मतलब ये जो दोपहर वाला ग्यारह थर्टी थ्री दिखता है ना, वही है ग्यारह थर्टी ए एम है। कितना हो गया ये, ग्यारह थर्टी ए एम हो गया, ठीक है। उसके बाद फिर कह रहा है कि नगर कोयले चार पैंतालीस पर पहुंचता है, वो भी बारह तारीख को। तो दस तारीख को साढ़े ग्यारह पे चला और ग्यारह तारीख और बारह तारीख, ठीक है। तो आप क्या देखोगे, अड़तालीस घंटे तो आपके आ रहे हैं, लेकिन कब, जब हम बारह तारीख को साढ़े ग्यारह बजे तक का टाइम ले रहे हैं तब अड़तालीस घंटे आ रहे हैं, है ना। लेकिन उस दिन ये सुबह चार बजे ही पहुंच जा रही है, पौने पाँच बजे। तो क्या करो, साढ़े ग्यारह में से आप माइनस कर दोगे तो टोटल अड़तालीस घंटे मैंने आपको बताया, ठीक है। अब उस अड़तालीस में से कितना माइनस कर देना है आपको, यहाँ पर देखो तो ग्यारह पचास पे यहाँ से छूटती है, ठीक है। तो यानी कि दस मिनट ये हो गया इस साइड आपका, है ना। और इधर आप देखो कितना टाइम आप ज़्यादा ले रहे हो, चार साढ़े चार से ही ले लो, साढ़े चार से साढ़े ग्यारह कितना टाइम हो गया, छः चार दस सात, है ना। तो कितना आप माइनस करोगे, चार घंटे पाँच मिनट, ठीक है। तो जब आप इसमें से सॉरी सात घंटे माइनस कर दिए तो कितना आ गया, सैंतालीस घंटे, सॉरी इकतालीस घंटे आ गया। और इकतालीस घंटे में भी जब आप थोड़ा सा डिफरेंस देखोगे और माइनस करोगे सेकंड का मिनट का, तो ये चालीस घंटे पचपन मिनट आ जाएगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ये भी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब नेक्स्ट देखो, जब ये ऑप्शन करेक्ट हो गया तो ये तो इनकरेक्ट ही हो जाएगा, अट्ठाईस घंटे तो लगेंगे ही नहीं, किसी कीमत पर नहीं लगेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट बात होती है किसकी, रेलगाड़ी की औसत चाल लगभग कितनी है, यानी कि अस्सी ये दे रहे हैं। तो अब डिस्टेंस जब दो हज़ार तीन सौ अड़तालीस हो गया और ये कितना हो गया चालीस पचपन, मतलब हम इसको इकतालीस मान के चल लेते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या करें, अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा लगभग, तो चालीस से जब इसको भाग दोगे तो आठ चौक बत्तीस, इसका मतलब यहाँ बत्तीस होना चाहिए था, तो अस्सी तो हो ही नहीं सकता, है ना। इसका मतलब ये भी ऑप्शन गलत, ये भी ऑप्शन गलत, कौन सा ऑप्शन सही है जिसमें ए और बी होंगे, तो ए और बी किसमें है, ऑप्शन नंबर थ्री, इसका मतलब ये आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आप बात करो, इसी चैप्टर से ही रिलेटेड है ये, इसी चैप्टर से ओमना के सफ़र से ही रिलेटेड है, क्योंकि जो ओमना का सफ़र है ये चैप्टर आपका तीन चैप्टर में कंप्लीट हुआ है, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि रेल टिकट पर कौन-कौन सी जानकारियाँ दी होती हैं, इनमें से कौन-कौन से ऑप्शंस आपके करेक्ट हो सकते हैं। तो देखो, टिकट बुक कराने की तारीख, समय और यात्रा शुरू करने की तारीख दिया होता है, बिल्कुल दिया होता है ट्रेन पे। डिब्बे का नंबर, बर्थ नंबर, किराया बिल्कुल दिया ही होता है। यात्रा करने वाले का नाम, आयु और लिंग, ठीक है। जब भी बात आती है यात्रा करने वाले का नाम, तो टिकट पर आपका नाम कभी नहीं लिखा होता, लिखा होता है कभी नहीं लिखा होता है, तो ये ऑप्शन तो आपका क्या हो जाएगा, हट जाएगा। ट्रेन का नंबर, नाम, स्टेशन जहाँ से ट्रेन पकड़नी है, अंतिम स्टेशन ये तो दिया होगा, अंतिम स्टेशन पर पहुँचने की तारीख और समय ये भी दिया होगा। तो सी ऑप्शन छोड़कर जिसमें होगा वो देख लो, इसमें भी सी है तो ये नहीं होगा, इसमें भी सी है ये नहीं होगा, इसमें आप देखोगे तो यहाँ पर ई नहीं है तो ये भी नहीं होगा, तो आपका ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। इस तरीके से आप देख रहे हो आपकी फिफ्टीन नंबर के फिफ्टीन क्वेश्चंस हो गए जो कि दो हज़ार चौदह फरवरी में आए हुए थे। और ऐसे ही मैं पूरा सीरीज़ चलाऊंगी। दो हज़ार चौदह का कंप्लीट हो चुका है, अब हम दो हज़ार पंद्रह का देखेंगे। ऐसे ही करके दो हज़ार उन्नीस तक के हम सारी सीरीज़ को देख लेंगे, ठीक है, ताकि आपके अच्छे नंबर EVS में आ सके। और अब हम मैथ का भी स्टार्ट कर देंगे तो मैथ में भी आपका अच्छा आ सके, ठीक है। तो आप पढ़ते रहिए और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए ताकि पेपर अच्छा हो सके। और हाँ, अभी कुछ एक ये पेपर का भी इशू दिख रहा था कि पेपर होने वाला है, वो किसी पेपर में छपा हुआ है, तो वो कोई करेक्ट नहीं है, ठीक है, क्योंकि वो ऑफिशियल कोई नोटिफिकेशन आई नहीं है। अ, तो आप उससे घबराइए मत, बस आप अपनी अच्छी से तैयारी रखिए, पाँच को हो, दस को हो, पंद्रह को हो, डजेंट मैटर, आप अपनी तैयारी अच्छे से करके रखिए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.